अस्सलामुअलैकुम everyone, I am Doctor Maryam from BUMS second phase of Luqman Unani Medical College and Hospital Bijapur. आज के इस वीडियो में हम हिजामा के कुछ फ़ायदे के बारे में जानते हैं। हिजामा के बारे में हमने पहले की वीडियो में डिटेल से देखा था, आज हम उसके कुछ गिने चुने फ़ायदे देखते हैं। तो नंबर एक पे आता है ब्लड सर्कुलेशन। हिजामा करवाने से हमारे बॉडी में ब्लड सर्कुलेशन अच्छे से रहता है, जिसकी वजह से हमारी स्किन हेल्दी रहती है और इसकी वजह से हमारे हर एक हिस्से में खून बराबर से पहुंचता है। नंबर दो है दर्दों को कम करता है। हिजामा करवाने से हम तरह तरह के दर्दों से बच सकते हैं, जैसे पेट का दर्द, पीठ का दर्द या फिर कंधों का दर्द। इन सब दर्दों में हिजामा करवाना मुफीद साबित होता है। नंबर तीन है सोजिश को कम करता है। सोजिश यानी कि बर्निंग सेंसेशन। अगर किसी को बर्निंग सेंसेशन हो रहा है हाथों में, पैरों में, जैसे कि मस्कुलोस्केलेटल प्रॉब्लम्स में होता है और रूमेटिक बीमारियों में होता है, तो इसको कम करने के लिए भी हम हिजामा का इस्तेमाल कर सकते हैं। नंबर चार है स्ट्रेस और टेंशन। हिजामा से स्ट्रेस और टेंशन को दूर किया जा सकता है। हिजामा हमारे बॉडी में मौजूद जहरीले मवाद को दूर करता है और जिसकी वजह से हमें आराम और सुकून महसूस होता है। नंबर पाँच है मिजाज को तस्कीन देता है। मिजाज मतलब इंसान का टेम्परामेंट। जिनकी भी बॉडी में मिजाज इम्बैलेंस हुआ है या फिर अबनॉर्मल मिजाज है तो इसे बैलेंस करता है, तो इन पर्सन में भी हम हिजामा का इस्तेमाल कर सकते हैं। नंबर छः है इम्यून सिस्टम को ताकत देता है। हिजामा करवाने से हम अपनी इम्यूनिटी को बढ़ा सकते हैं ताकि ये डाइजेस्टिव प्रॉब्लम्स या फिर जो भी सेंट्रल नर्वस सिस्टम के डिसीज़ेस हैं उनसे लड़ सके। नंबर सात है आँखों की रोशनी को बरकरार रखता है। हिजामा करवाने से हम अपने आँखों को हेल्दी रख सकते हैं क्योंकि वहाँ पे ब्लड सर्कुलेशन अच्छा होता है और वहाँ के मसल्स भी अच्छा काम करने लगते हैं। नंबर आठ है डाइजेस्टिव सिस्टम को बेहतर बनाता है। हिजामा करवाने से हम कब्ज़ की शिकायत या फिर अगर किसी को कॉन्स्टिपेशन है तो वो, गैस की प्रॉब्लम या फिर दूसरे डाइजेस्टिव प्रॉब्लम्स है उनको दूर किया जा सकता है। नंबर नौ है स्किन को हेल्दी रखता है। हिजामा करके हम अपनी स्किन को बेहतर बना सकते हैं या हेल्दी रख सकते हैं क्योंकि हिजामा करवाने से हमारे चेहरे के दाग धब्बे ये सब दूर हो जाते हैं और चेहरा साफ, चमकदार और ज़्यादा खूबसूरत होता है।
नंबर दस है सरदर्द और माइग्रेन। हिजामा को आजकल इसी के लिए बहुत ज़्यादा इस्तेमाल किया जा रहा है, क्योंकि ये सरदर्द और माइग्रेन में आराम दिलाता है। इन्हीं सब फ़ायदों की वजह से आज हिजामा की पॉपुलैरिटी में और ज़्यादा इजाफ़ा हो रहा है। हिजामा के फ़ायदे और नुकसान हर इंसान के लिए अलग-अलग होते हैं, इसीलिए अगर आप भी हिजामा करवाना चाहते हैं तो एक मशहूर डॉक्टर या फिर तबीब से मशवरा ज़रूर लें। उम्मीद करती हूँ कि ये वीडियो आप लोगों को हेल्पफुल रहा होगा। अगर आप लोगों को इससे हेल्प मिली तो अपने दोस्तों को, अपने फैमिली मेम्बर्स को ज़रूर शेयर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए stay safe and stay healthy. Thank you.